Chapter 5 determinants exercise 5.4 का टॉपिक है क्रैमर्स रूल। अब देखो क्रैमर्स रूल क्या होता है, हमारे पास तीन लीनियर इक्वेशन दी होंगी, ये एक दी होगी, ठीक है, इसी तरह दूसरी लीनियर इक्वेशन दी होगी, ये दूसरी होगी, और तीसरी दी होगी A three X plus B three Y plus C three Z equal to D three. ये टू ये इसमें कि, ये कितने वेरिएबल्स हैं, एक दो तीन, ये दो वेरिएबल्स में भी हो सकती है, ठीक है। जो मैं आपको तीन वेरिएबल में सिखाऊंगा वैसे ही सेम आपको दो वेरिएबल्स में भी करना है। तीन लीनियर इक्वेशन दी होंगी, हमें क्या निकालना होगा, एक्स वाई जेड। तो देखो कैसे निकालेंगे, तीनों को सॉल्व कर क्रैमर्स रूल से निकालना है, ठीक है। तो क्रैमर्स रूल में आपने क्या करना है, सबसे पहले निकालना है डेल्टा। डेल्टा क्या होगा, A one A two A three यहाँ लिखना है, फिर यहाँ पे B one B two B three, फिर यहाँ पे C one C two C three, ठीक है। अब आपको ये एक्सपैंड तो करना आता है ना, तो आपने इसको एक्सपैंड करना है, जो भी आंसर आएगा इसका। इसी तरह आपको डेल्टा वन निकालना है। डेल्टा वन में क्या करना है आपने, इसकी जगह आपको लिखना है D one D two D three. देखो यहाँ लिखना है D one D two D three, ये वाले, और बाकी दोनों कॉलम सेम रखने हैं, B one B two B three, C one C two C three. फिर हम निकालेंगे डेल्टा टू। डेल्टा टू में क्या करना है आपने, ये दोनों कॉलम को सेम रखना है, सेकंड कॉलम की जगह D one D two D three. देखो first column same, B one B two B three की जगह D one D two D three, और यहाँ पे C one C two C three, ये सेम रखना है, ठीक है। फिर नेक्स्ट डेल्टा थ्री, डेल्टा थ्री में क्या करना है आपने, ये दोनों कॉलम सेम रखने हैं, A one A two A three, B one B two B three, और तीसरे कॉलम की जगह आपको लिखना है D one D two D three. यहां तक कर लिया आपने, ये आप तीनों को एक्सपैंड करोगे, चारों को, जो भी आंसर आएगा। फिर क्रैमर्स रूल लगाना है यहाँ पे। क्रैमर्स रूल कहता है आपको निकालना है एक्स। एक्स के लिए आपने क्या फॉर्मूला यूज करना है, delta one by delta. Delta one की जो वैल्यू आएगी उसको डेल्टा से डिवाइड कर देना है। वाई के लिए क्या करना है, डेल्टा टू अपॉन डेल्टा, और जेड के लिए डेल्टा थ्री बाय डेल्टा। तो यहां से ये हो जाएगा हमारा क्रैमर्स रूल, ठीक है। अगर आपके पास दो इक्वेशन दी होती हैं तो उसमें आपको सिर्फ डेल्टा, डेल्टा वन और डेल्टा टू निकालना है, वो मैं आपको क्वेश्चन में सिखा दूंगा, फिलहाल आप ये याद रखो, ठीक है। ये होता है हमारा क्रैमर्स रूल। इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है कंडीशन फॉर कंसिस्टेंसी। देखो इसमें क्या होगा, इफ अगर ये वाला डेल्टा, ये डेल्टा जीरो हो जाए और जीरो नहीं हो, if delta is not equal to zero then Then the system of equation, जो हमारे पास तीन इक्वेशन दी होंगी, then the system of equation is consistent हो जाएगी। क्या हो जाएगी? Is consistent and it has a unique solution. Unique solution मतलब कि जो एक्स वाई जेड की वैल्यू होगी ना वो सिर्फ यूनिक होगी। यूनिक मतलब एक एक वैल्यू निकलेगी, एक से ज़्यादा वैल्यूज नहीं निकलेंगी। एक्स वाई और जेड की वैल्यू सिर्फ एक आएगी। ठीक है, तीन केसेस हैं। दूसरा केस है अगर डेल्टा जो है वो जीरो हो जाए, if delta equal to zero और delta one, delta two, delta, delta three तीनों जीरो हो जाए, delta one, delta two, delta three भी ये सारे जीरो हो जाएं, तो उस केस में क्या होगा? देन दिस सिस्टम इज, इस केस में भी ये कंसिस्टेंट होगा। Then the system is consistent, consistent के spelling T E N T, consistent and it has a infinitely, infinite, it has a infinitely many solution. मतलब कि जो एक्स वाई जेड की वैल्यू होगी वो इनफाइनाइट्स होंगी, मतलब एक से भी ज़्यादा, एक दो तीन जितनी मर्जी हो सकती हैं। ठीक है, इस पे हम क्वेश्चन करेंगे, आपको क्लियर हो जाएगा। फिलहाल याद रखो अगर डेल्टा भी जीरो हो जाए, delta one, delta two, delta three भी जीरो हो जाए, तो एक्स वाई जेड की इनफाइनाइट वैल्यूज होती है। ठीक है, और last case, if delta equal to zero और delta one is not equal to zero और delta two is not equal to zero और delta three is not equal to zero, मतलब तीनों में से अगर एक भी, यहां लिख लो at least, at least delta one del, तीनों में से अगर एक भी नॉन जीरो हो गया तो सिस्टम जो होगा वो इनकंसिस्टेंट होगा। Then the system is inconsistent. Inconsistent मतलब इनकंसिस्टेंट, इनकंसिस्टेंट मतलब कि उसका कोई भी सोल्यूशन नहीं होगा। क्या होगा, यहां लिख दो इट हैज नो सोल्यूशन, उसमें एक्स वाई जेड की वैल्यू पॉसिबल नहीं होगी। ठीक है, तो इन तीनों केसेस में भी हम आगे क्वेश्चन करेंगे। अब हम शुरू करेंगे एक्सरसाइज 5.4। हमारे पास अगला क्वेश्चन है solve the following system of linear equation by Cramer's rule. Question number 1 दिया हुआ है। अब देखो हमने यहाँ पे क्रैमर्स रूल लगाना है और यहाँ पे कित-, कितनी लीनियर इक्वेशन है, दो लीनियर इक्वेशन है और दो वेरिएबल्स हैं एक्स और वाई। तो हम क्या करेंगे, यहाँ क्रैमर्स रूल लगाएंगे। देखो कैसे, सबसे पहले आपको निकालना है डेल्टा।
डेल्टा के लिए क्या करना है आपने, यहाँ पे देखो x का कोफिशिएंट है वन, यहाँ लिखना है, यहाँ पे है माइनस थ्री, यहाँ लिखना है, y का कोफिशिएंट माइनस टू और y का फाइव। फिर आपने इसको सॉल्व करना है, इसको इससे मल्टीप्लाई, फाइव वन ज़ा फाइव, बीच में माइनस, ये हो जाएगा six, five minus six minus one, ठीक है। अब आपको निकालना है डेल्टा वन। डेल्टा वन के लिए क्या करना है आपने, इस, इसमें आपको फोर माइनस सेवन रखना है, मतलब इस कॉलम की जगह रिप्लेस करना है फोर माइनस सेवन और ये वाला कॉलम सेम रखना है, ठीक है। ये रिप्लेस किया मैंने, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी माइनस, इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे फोर्टीन, तो ये हो जाएगा सिक्स, ठीक है। अब डेल्टा टू, डेल्टा टू में आपने क्या करना है, ये वाला कॉलम सेम रखना है और इस वाले कॉलम की जगह आपको रखना है फोर माइनस सेवन, ठीक है। फिर अब इनको मल्टीप्लाई, ये बनेगा माइनस सेवन और बीच में माइनस आई तो ये प्लस ट्वेल्व हो जाएगा, तो ये आ जाएगा फाइव, ठीक है। अब हम निकालेंगे x की वैल्यू, x क्या हो जाएगा डेल्टा वन बाय डेल्टा, ठीक है। डेल्टा वन देखो कितना है, डेल्टा वन है सिक्स और डेल्टा कितना है माइनस वन, तो ये हो जाएगा माइनस सिक्स। वाई के लिए क्या करना है आपने, delta two upon delta, delta two की वैल्यू देखो कितनी है फाइव और डेल्टा की माइनस वन, तो x आ गया हमारा माइनस सिक्स और y आ गया हमारा माइनस फाइव। ये हो गया हमारे क्वेश्चन नंबर वन का आंसर, ठीक है। इसी तरह अब हम क्वेश्चन नंबर टू निकालेंगे। क्वेश्चन नंबर टू में सबसे पहले दो लीनियर इक्वेशन दी है, हम निकालेंगे डेल्टा। यहां लिखो टू सेवन, यहां लिखना है माइनस वन माइनस टू। अब इसको सॉल्व करो, ये बनेगा माइनस फोर प्लस सेवन, बीच में माइनस होता है ना, तो ये हो जाएगा थ्री, ठीक है। अब करो डेल्टा वन, डेल्टा वन में आपने क्या करना है, इस कॉलम की जगह लिखना है वन माइनस सेवन और यहाँ लिखना है माइनस वन माइनस टू। इसको सॉल्व करो, ये आएगा माइनस टू, बीच में माइनस, ये हो जाएगा सेवन, तो ये आ गया माइनस नाइन। अब डेल्टा टू, डेल्टा टू में आपने क्या करना है, ये वाला कॉलम सेम रखना है और इस कॉलम की जगह आपको रखना है वन माइनस सेवन, ठीक है। इसको सॉल्व करोगे तो ये आएगा माइनस फोर्टीन, बीच में माइनस माइनस सेवन, तो ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी वन। अब हम निकालेंगे X Y Z, oh sorry X Y. X के लिए क्या करना है, delta one by delta, delta one की वैल्यू देखो कितनी है, माइनस नाइन और डेल्टा की थ्री, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री, तो एक्स आ गया हमारा माइनस थ्री। इसी तरह वाई निकालेंगे, वाई हो जाएगा delta two by delta, delta two की वैल्यू है माइनस डेल्टा, ये टू है, डेल्टा टू, डेल्टा टू की वैल्यू माइनस ट्वेंटी वन और डेल्टा की वैल्यू थ्री, तो वाई आ जाएगा माइनस सेवन।
ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर टू कंप्लीट, y आ गया माइनस सेवन, ठीक है। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर थ्री पे। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो क्या है, ये दो लीनियर इक्वेशन दी है। सबसे पहले डेल्टा, डेल्टा निकालेंगे। क्या निकालेंगे? डेल्टा। तो उसके लिए आपने क्या करना है, यहाँ लिखो टू थ्री, फिर माइनस वन फाइव, इसको इससे मल्टीप्लाई, टेन बीच में माइनस प्लस थ्री हो जाएगा थर्टीन। अब निकालो डेल्टा वन। डेल्टा वन में क्या करना है, इस टू थ्री की जगह आपको लिखना है सेवनटीन और सिक्स, और यहाँ पे सेम रखना है। सेवनटीन फाइव ज़ा एट्टी वन, बीच में माइनस, ये बनेगा minus six, eighty one eighty five होता है, सेवनटीन फाइव ज़ा eighty five, eighty five plus six ninety one. अब डेल्टा टू, डेल्टा टू में आपने क्या करना है, ये वाला कॉलम सेम रखना है और इस वाले कॉलम की जगह सेवनटीन और सिक्स लिखना है। तो ये बनेगा ट्वेल्व माइनस सेवनटीन थ्री सा कितना होता है फिफ्टी वन, तो ट्वेल्व में से फिफ्टी वन के ये बनेगा माइनस थर्टी नाइन, ठीक है। अब हम निकालेंगे एक्स। एक्स होता है delta one by delta, delta one की वैल्यू नाइन्टी वन और डेल्टा की वैल्यू थर्टीन, थर्टीन को नाइन्टी वन से डिवाइड करोगे तो सेवन आएगा। वाई हो गया delta two by delta, delta two की वैल्यू माइनस थर्टी नाइन और डेल्टा की वैल्यू थर्टीन, थर्टीन को थर्टी नाइन से डिवाइड करोगे तो आएगा माइनस थ्री। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री भी कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारे पास, दो इक्वेशनें दी हैं और हमें क्रैमर्स रूल लगाना है। तो सबसे पहले हम डेल्टा निकालेंगे। यहाँ लिखो three three one minus one, अब इसको सॉल्व करो, ये आएगा माइनस थ्री माइनस थ्री, ये हो गया माइनस सिक्स। अब हम निकालेंगे डेल्टा वन। डेल्टा वन में आपने क्या करना है, इस कॉलम की जगह नाइनटीन और ट्वेंटी थ्री रखना है और ये वाला कॉलम सेम रखना है। तो ये बनेगा minus nineteen minus twenty three, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर्टी टू माइनस फोर्टी टू, ठीक है। अब हम निकालेंगे डेल्टा टू। डेल्टा टू में आपने क्या करना है, ये कॉलम सेम रखना है और इस कॉलम की जगह आपको रखना है नाइनटीन और ट्वेंटी थ्री, इस वाले कॉलम की जगह, ठीक है। इसको इससे मल्टीप्लाई, ये बनेगा सिक्सटी नाइन, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टी वन, ये आ गया एटीन। अब हम निकालेंगे एक्स। एक्स होता है delta one by delta, delta one की वैल्यू माइनस फोर्टी टू और डेल्टा की वैल्यू माइनस सिक्स, तो ये बनेगा सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू। अब y की वैल्यू, y होता है delta two by delta, delta two की वैल्यू देखो क्या है एटीन, और डेल्टा की वैल्यू माइनस सिक्स, सिक्स को एटीन से काटेंगे तो y आ जाएगा माइनस थ्री। तो क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर सेवन और माइनस टू दिया हुआ है यहाँ पे, एक सेकेंड, y गलत आ रहा है, सिक्सटी नाइन में से फिफ्टी वन के एटी वन ही बचते हैं, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स। एक सेकेंड चेक करते हैं इसको, यहाँ पे ठीक करना, नाइनटीन थ्री ज़ा फिफ्टी सेवन होता है, तो यहाँ बचेगा ट्वेल्व, तो यहाँ पे आ जाएगा ट्वेल्व, तो ये बनेगा टू। वाई की वैल्यू एक्स आ गया सेवन और वाई आ गया माइनस टू। अब आ जाओ इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव में, तो सबसे पहले इसमें भी डेल्टा निकालो, यहाँ लिखो टू थ्री माइनस वन फोर, फोर टू ज़ा एट, माइनस होता है बीच में माइनस थ्री प्लस थ्री इलेवन। अब डेल्टा वन निकालो, डेल्टा वन में क्या करना है, टू थ्री की जगह आपको रखना है माइनस टू थ्री और ये वाला कॉलम सेम रखना है, माइनस एट प्लस थ्री ये हो गया माइनस फाइव। अब डेल्टा टू, डेल्टा टू में क्या करना है, ये वाला कॉलम सेम और सेकंड कॉलम को चेंज करना है, माइनस वन फोर की जगह माइनस टू थ्री, ये बनेगा सिक्स प्लस सिक्स, ये आ जाएगा ट्वेल्व। अब निकालो एक्स, एक्स होगा delta one by delta, delta one है माइनस फाइव अपॉन इलेवन और डेल्टा वाई हो जाएगा डेल्टा टू बाई डेल्टा, वो है ट्वेल्व बाई इलेवन। तो ये हमारा फिफ्थ भी हो गया ख़त्म। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखो क्या दिया हुआ है, दो लीनियर इक्वेशन दी है और कहता है A is not equal to zero. तो सबसे पहले डेल्टा वन निकालते हैं, डेल्टा सॉरी डेल्टा के लिए क्या करो, यहाँ लिखो थ्री टू और यहाँ लिखना है ए ए, इसको इससे मल्टीप्लाई थ्री ए माइनस इसको इससे मल्टीप्लाई टू ए, तो ये बनेगा ए। अब डेल्टा वन निकालते हैं, डेल्टा वन में आपने क्या करना है, इस कॉलम की जगह लिखना है फोर टू और इस कॉलम की जगह ए ए, तो ये बनेगा four A minus two A, ये भी हो गया टू ए। अब डेल्टा टू, डेल्टा टू में आपने क्या करना है, ये वाला कॉलम सेम रखना है और इस कॉलम की जगह आपको रखना है फोर टू, तो ये बनेगा थ्री टू ज़ा सिक्स माइनस फोर टू ज़ा एट, ये आ गया माइनस टू। ठीक है, अब हम निकालेंगे एक्स, एक्स हो जाएगा delta one by delta, delta one है हमारे पास टू ए और डेल्टा है हमारे पास ए, तो ये आ जाएगा टू। अब आ जाओ वाई की वैल्यू, वाई है delta two by delta, delta two की वैल्यू माइनस टू और डेल्टा की वैल्यू ए, तो ये हो गया हमारा एक्स आ गया टू और वाई आ गया माइनस टू बाई ए। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर सेवन पे, दो लीनियर इक्वेशन दी है, तो सबसे पहले निकालो डेल्टा, यहाँ लिखेंगे टू वन और यहाँ लिखेंगे थ्री सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व माइनस थ्री ये हो गया नाइन। अब डेल्टा वन, टू वन की जगह लिखना है टेन फोर और यहाँ पे थ्री सिक्स, टेन सिक्स ज़ा सिक्सटी माइनस फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो ये बचेंगे फोर्टी एट। ठीक है, अब डेल्टा टू, डेल्टा टू में क्या करना है, ये वाला कॉलम सेम रखना है और थ्री सिक्स की जगह टेन फोर, तो ये बनेगा फोर टू ज़ा एट माइनस टेन, ये आ गया माइनस टू। एक्स हो जाएगा delta one by delta, delta one की वैल्यू फोर्टी एट और डेल्टा, डेल्टा की वैल्यू नाइन, तो थ्री के टेबल से काटोगे ये बनेगा सिक्सटीन बाई थ्री। अब वाई, वाई है delta two by delta, delta two की वैल्यू माइनस टू और डेल्टा की वैल्यू नाइन, तो आंसर आ जाएगा वाई का माइनस टू बाई नाइन। ये हमारा सेवन भी हो गया ख़त्म। क्वेश्चन नंबर एट है हमारे पास, दो लीनियर इक्वेशन दी है, हमें एक्स वाई निकालना है, तो हम क्रैमर्स रूल लगाएंगे। सबसे पहले डेल्टा, यहाँ लिखेंगे फाइव फोर और यहाँ लिखेंगे seven six, five six are thirty, thirty minus twenty eight, वो आएगा टू। इसी तरह डेल्टा वन निकालेंगे, इस कॉलम की जगह हम लिखेंगे, इस वाले कॉलम की जगह माइनस टू माइनस थ्री और यहाँ लिखेंगे सेवन सिक्स, माइनस ट्वेल्व ये बनेगा प्लस फोर्टीन, अ, ट्वेंटी वन, तो ये आ जाएगा एट नाइन। ठीक है, अब इसी तरह डेल्टा टू निकालो, डेल्टा टू में ये वाला कॉलम सेम रखना है और इस वाले कॉलम को चेंज करना है, इस कॉलम की जगह माइनस टू थ्री लिखना है, माइनस टू माइनस थ्री, ये हो जाएगा माइनस फिफ्टीन और ये हो जाएगा प्लस एट, वो आ गया माइनस सेवन। अब एक्स आ जाएगा delta one by delta, delta one है हमारे पास नाइन और डेल्टा टू है टू, वाई आ जाएगा delta two by delta, delta two है माइनस सेवन और डेल्टा है टू। ये आ गया हमारे क्वेश्चन नंबर एट का आंसर। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर नाइन में, सबसे पहले हम निकालेंगे डेल्टा वन। डेल्टा वन के लिए क्या कर, डेल्टा निकालेंगे सबसे पहले, यहां पे रखो नाइन माइनस टू और यहां पे रखो फाइव थ्री, तो ये बनेगा, अ, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन माइनस ये हो जाएगा प्लस टेन, तो ये आ गया थर्टी सेवन। ठीक है, इसके बाद क्या करो, डेल्टा वन निकालो, इस वाले कॉलम को लिखो टेन एट और ये वाला कॉलम सेम रखो फाइव थ्री, तो ये बनेगा थर्टी माइनस फोर्टी, एट फाइव ज़ा फोर्टी, वो आएगा माइनस टेन। अब डेल्टा टू, डेल्टा टू में ये वाला कॉलम सेम रखना है और ये वाले कॉलम की जगह फाइव थ्री की जगह टेन एट लिखना है, तो एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू, ये बनेगा minus twenty plus twenty, seventy two plus twenty ninety two. अब निकालो एक्स, एक्स आएगा delta one by delta, delta one है माइनस टेन और डेल्टा है थर्टी सेवन। वाई के लिए क्या करना है, delta two by delta, delta two है नाइन्टी टू और डेल्टा है थर्टी सेवन। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन भी कंप्लीट। अब आ जाओ लास्ट है क्वेश्चन नंबर टेन इस टाइप का, फिर आगे, आगे दूसरी टाइप आ जाएगी। सबसे पहले डेल्टा वन निकालो, डेल्टा निकालो, एक्स का कोएफिशिएंट वन, एक्स का थ्री, यहाँ पे टू और वन, तो ये बनेगा वन माइनस थ्री टू ज़ा सिक्स, वन माइनस सिक्स माइनस फाइव। अब निकालो डेल्टा वन, ये वाले कॉलम की जगह लिखो वन फोर और इस वाले कॉलम की जगह ये सेम, ये बनेगा वन माइनस एट, वो गया माइनस सेवन। डेल्टा टू में क्या करना है, ये वाला कॉलम सेम और टू वन की जगह लिखना है वन फोर, तो ये बनेगा फोर माइनस थ्री, वो आ जाएगा वन। तो एक्स आ गया delta one by delta, delta one की वैल्यू माइनस सेवन और डेल्टा की माइनस फाइव, तो ये बन गया सेवन बाय फाइव। वाई में लिखना है delta two by delta, delta two की वैल्यू वन और डेल्टा की माइनस फाइव, तो ये हो जाएगा माइनस फाइव। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर टेन भी कंप्लीट।